डियर फ्रेंड्स, मासिक जाँच परीक्षा का संस्कृत विषय का टेंथ क्लास का Solution देख रहे हैं। आपका विज्ञान का विषय का ऑलरेडी डाल दिया गया है। विज्ञान विषय में एक आपका फोटो वाला क्वेश्चन आया था मासिक जांच परीक्षा में, लास्ट क्वेश्चन जो सेकंड का सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड का सेकंड क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि वो जो डायग्राम दिया है वो कौन सी अभिक्रिया दर्शाता है, तो वो द्विविस्थापन अभिक्रिया भी लिख सकते हैं आप, और चाहें तो आप अवक्षेपण अभिक्रिया भी लिख सकते हैं, वो दोनों ही सही है। तो बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूज़न था क्योंकि मैंने अवक्षेपण अभिक्रिया लिखा था, तो उसमें घबराने की बात नहीं है, पूरी रिएक्शन बाकी वही है द्विविस्थापन वाली ही, तो आपको घबराने वाली ज़रूरत नहीं है, आप उसको एज इट इज़ लिख सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, नंबर नहीं कटते हैं उसमें। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है इसमें आपको शरणम किम अस्ति, तो यहाँ पर आ जाएगा प्रकृति, पहले का ऑप्शन हो जाएगा घ। उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन है, आप ढंग से अगर किताब को पढ़ते हैं, चैप्टर को पढ़ते हैं, तो आपको जो आंसर मिलेगा वो हो जाएगा आपका ख, ठीक है। तो इसमें आपका फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन देख लिया। उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है जलम कीदृशम नास्ति, तो यहाँ पर है निर्मलम, ठीक है, ये का ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। और भृशम दूषितम किम आस्ति, तो यहाँ पे वायुमंडलम आ जाएगा, ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे एमसीक्यू के क्वेश्चन। चलिए अब बड़े क्वेश्चंस के आंसर्स और भी देखेंगे हम। तो यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है संधि विच्छेदानम वा करुत। तो यहाँ पर आपको जो दिया गया है, अगर संधि दिया है तो उसको जोड़ के लिखना है, और जो संधि नहीं दिया उसको बिना जोड़े लिखना है। तो आप देखिए ये संधि पूरा वाक्य लिखा है, इसका संधि विच्छेद हमने कर दिया। तो इस तरह से आपको करना है। ये भी पूरा वाक्य है ख वाला, इसका भी संधि विच्छेद यहाँ पे लिख दिया गया है। ये ऑलरेडी संधि विच्छेद है तो इसको हमने एक वाक्य में लिख दिया। ये भी आपका एक पूरा का पूरा वाक्य है तो इसका संधि विच्छेद कर दिया, और ये आपका संधि विच्छेद है, इसका एक वाक्य लिख दिया। तो ये हो गया कंप्लीट आंसर। इसके बाद आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया अधोलिखितानाम पदानाम पर्याय पदम लिखत। तो पर्याय पदम जो है सलीलम का हो जाएगा जलम, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ इसी के नीचे आंसर। ख का है आम्रम का हो जाएगा रसलाम, ठीक है, रसलम सॉरी रसलम, ठीक है। और शरीरम का हो जाएगा देहम, और इसके बाद में पाषाणः का हो जाएगा प्रस्तरम, और वनम का हो जाएगा अरण्यम, ठीक है। तो ये इसके आंसर्स थे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में पूछा गया आपसे तो समस्त पदानी लिखत, तो यहाँ पे मलेन सहितम जो है इसका हो जाएगा समलम, ठीक है। इसके बाद में दूसरा जो पूछा है नवमालिका, तो यहाँ पे नवमालिका हो जाएगा इसका कंप्लीट Solution. इसी तरह से थर्ड आपका जो है इसका हो जाएगा दुर्दांत दशनी, ठीक है, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा इसका करेक्ट। एक मिनट आपको दिखा देता हूँ, ये वाला, ठीक है। इसके बाद आते हैं हरिता च ये तरवः, इसका आ जाएगा हरित तरुणाम, और इसका ललिता च ये लता, तो ये हो जाएगा ललिता लता नाम, ठीक है। तो ये इसके आंसर्स हो गए। सभी के आंसर्स उन्हीं के पास में लिखे हुए हैं, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे लिख लेना है। इस पहले का आंसर क के पास ही लिखा है, घ का आंसर घ के पास लिखा है, ख का आंसर ये लिखा है, ग का आंसर अ का आंसर ये लिखा है, और ग का आंसर ये लिखा है। तो इस तरह से इसके आंसर्स लिख दिए हैं। जगह कम थी तो ऊपर नीचे लिख दिया मैंने।
आते हैं चौथे क्वेश्चन पे। चौथा क्वेश्चन है, इसमें आपको अधोलिखितेभ्यः पदेम, इसमें प्रश्न प्रश्नवाचक जो है क्या लगेगा वो आपको शब्द जो है वो पद लिखना है। तो यहाँ पक्षिणाम तो केशाम आ जाएगा, ठीक है, अगर इसका प्रश्नवाचक बनाएंगे तो। और ये महानगरेशु में केशु आ जाएगा और प्रकृत्याह में कस्या आ जाएगा और यहाँ पे लता तरु गुम गुल्मा में आ जाएगा के और जनाह में किम, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गए। अब आते हैं हम दीर्घ प्रश्न। दीर्घ प्रश्न में प्रकृति संरक्षण के उपाय पर हिंदी भाषा में एक निबंध आपको लिखनी है। तो मैंने अपने हिसाब से लिखा है, अपने हिसाब से लिख सकते हैं, चाहे तो इसको भी याद कर सकते हैं। सबसे पहले प्रस्तावना, तो प्रकृति का संरक्षण उन सभी संसाधनों के संरक्षण को संदर्भित करता है जो स्वाभाविक रूप से मनुष्य की सहायता के बिना बने हैं, ठीक है ना, जो मतलब मनुष्य ने नहीं बनाया है लेकिन वो प्रकृति ने बनाया है, तो उसकी जो संरक्षण जो है हमारे लिए करना ज़रूरी है क्योंकि वो हमारे लिए उपयोगी हैं, उसके बिना हम नहीं रह सकते। इस तरह से प्रस्तावना आप लिखेंगे। उसके बाद में प्रकृति के संसाधनों के प्रकार आप बता देंगे कि कौन-कौन से संसाधन के प्रकार हैं जो आपको अक्षय संसाधन, ऐसे संसाधन जो स्वाभाविक रूप से फिर से उत्पन्न हो जा सकते हैं या हो जाते हैं, वो अक्षय जो है संसाधन कहलाते हैं। जैसे कि वायु अपने आप बनती रहती है, पानी भी है आपका, सूरज भी है आपका जो कि रोशनी देता है। इसी तरह गैर अक्षय संसाधन ऐसे संसाधन जो या तो फिर से उत्पन्न नहीं होते या बहुत ही धीमी गति से बनते हैं, जैसे जीवाश्म इंजन और खनिज, ठीक है। ऐसे जैविक में आ जाता है, ये जीवित प्राणियों तथा पौधों और जानवरों की तरह कार्बनिक सामग्री से आते हैं। और इसी तरह से अजैविक जो होते हैं ये गैर जीवित चीज़ों से आते हैं, कार्बनिक पदार्थों की इसमें जो है प्राप्ति होती है, गैर कार्बनिक पदार्थों की प्राप्ति होती है। इसमें हवा, पानी, भूमि शामिल है, साथ ही लोहे, तांबे, चांदी जैसी वस्तुओं को भी इनमें गिना जा सकता है, ठीक है। इसके बाद में आते हैं प्राकृतिक संसाधनों की वास्तु को भी वास्तविक संसाधन, आरक्षित संसाधन, स्टॉक संसाधन, उसके विकास के स्तर के आधार पर संभावित संसाधन जैसी श्रेणियों में विभाजित किया गया है। उसके बाद में प्रकृति संरक्षण के तरीके जो हैं हम लिख सकते हैं, कैसे बचाया जा सकता है उसके बारे में हम लिखेंगे। उसके बाद में हम बता देंगे कि प्रकृति संरक्षण एक गंभीर विषय है जिस पर तुरंत ध्यान देने की आवश्यकता है, उसके बारे में हम बता देंगे। और हम उसको संरक्षण कैसे कर सकते हैं, सीमित उपयोग करके, प्रकृति को फिर से हरा भरा बना करके, ठीक है, इसके बारे में लिख देंगे। और उसके बाद में जागरूकता भी फैलाएंगे हम, ये जागरूकता फैलाएंगे, उसके बाद निष्कर्ष लिख देंगे। उसके अलावा आप लिख सकते हैं बिजली का कम उपयोग करके, पानी का कम उपयोग करके, तो ये जो चीज़ें हैं उनको आप लाइन में ऐड कर सकते हैं, चाहे तो चाहे तो आप ये कंप्लीट लिख देंगे तो भी आपका Solution कंप्लीट सही हो जाएगा। दूसरा जो क्वेश्चन है, इसमें पहला पार्ट जो पूछा गया था अथवा वाला बाद में नीचे दिखाऊंगा मैं। अव्ययीभाव समास पर प्रकाश डालते हुए पांच उदाहरण लिखने हैं। तो अव्ययीभाव समास क्या होता है, इस समास में पहला पद अव्यय होता है और वही प्रधान होता है और समस्त जो पद है वो अव्यय बन जाते हैं। यथा यानी कि यहाँ पर संस्कृत में आपका जो पेपर है उसके लिए संस्कृत के यहाँ पे मैंने बहुत सारे वाक्य जो है यूज़ किए हैं, दिखाए हैं आपको, आप देख सकते हैं आराम से। और इसको थोड़ा सा प्रकाश डालना है तो इसको प्रकाश डालने के लिए इसके मैं जो है प्रकार भी या भेद भी बता देता हूँ। तो अव्ययीभाव समास के जो भेद हैं दो हो जाएंगे, नाम पद पूर्व अव्ययीभावी समास और अवयव पद पूर्व अव्ययीभावी समास। तो नाम पद क्या होता है? जिस समस्त पद में पहला पद संज्ञा हो और दूसरा पद अवयव हो उसे नाम पद पूर्व अव्ययीभाव समास कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे इसके उदाहरण दे दिए हैं मैंने, निर्देशानुसार, कथानुसार, नियमानुसार, इच्छानुसार, दानार्थ और नित्य प्रति और जीवन भर। इसके मतलब भी यहाँ पर लिखा है कि क्या होता है, ठीक है। इस तरह से इसके उदाहरण आप दे सकते हैं। और दूसरा जो इसका पार्ट है नाम पद के बाद में अव्यय पद पूर्व अव्ययीभावी समास, तो इसका भी हमने एग्जाम्पल दिया है, ये क्या होता है। इसमें पहला पद अव्यय या उपसर्ग हो सकता है, दूसरा पद संज्ञा हो, ठीक है। तो यथार्थ, दरहकीकत, ठीक है। तो यहाँ पे अनुगमन, अनुगमन, ठीक है, प्रत्यारोपण, आसमुद्र और या जीवन, ठीक है। इस तरह से आप इसके एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो ये हो गया कंप्लीट Solution इसका। अब आ जाते हैं अथवा पार्ट पे। इसमें पूछा गया था आपका सूची पर्यावरणम पाठ का सारांश अपनी मातृभाषा में लिखना है, तो यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से लिखा है, आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। ये पूरा का पूरा पाठ का जो है क्या सारांश है, क्या कवि कहना चाहता है, क्या आपसे रिक्वेस्ट कर रहा है, क्या पाठ में आपको समझाया जा रहा है, तो यहाँ पर जो है मैंने पूरा कंप्लीट इसको लिख दिया है। आप इसको आराम से एक बार देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो ये पूरा Solution जो है आप देख सकते हैं, ये कंप्लीट Solution है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। आपका जो अदर विषय है उनको भी अपलोड किया जाएगा जल्द से जल्द। जैसे जैसे क्वेश्चन पेपर हमारे पास आ रहे हैं वैसे वैसे हम अपलोड किए जा रहे हैं। और अगर आप कोई भी क्वेश्चन पेपर का Solution चाहते हैं जो 2021 में आपके बोर्ड के द्वारा जारी किया जा रहा है और आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो उन सभी के Solutions आप हमें क्वेश्चन पेपर को भेज सकते हैं eight four six nine zero double two five six eight पर, और उसके Solutions आप तक पहुंचा दिए जाएंगे वीडियो के ज़रिए। तो ये नंबर है eight four six nine zero double two five six eight. इस नंबर पे आप व्हाट्सएप के थ्रू पीडीएफ या फ़ोटो साफ-साफ खींच के भेजेंगे तो आपको उसका Solutions मिल जाएंगे। हम Solutions आपके पूरे इंडिया के बनाते हैं। आप JAC Board हो, एमपी बोर्ड हो, झारखंड बोर्ड़ हो, मतलब आप कोई भी बोर्ड से हो, कोई दिक्कत नहीं है। हमारे आप चैनल पर अगर आप विजिट करते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार खोलेंगे तो आपको पुराने जितने भी पेपर्स है वो भी Solution मिलेंगे, मॉडल पेपर्स है वो भी Solution मिलेंगे, सब कुछ आपके 2022 के लिए जो जारी किए जाएंगे मॉडल पेपर्स उसके भी कंप्लीट Solution यहाँ पे मिलेंगे। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फुल सपोर्ट आपको इस चैनल से मिलेगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब करना चाहें तो कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video.